तो क्या आपको पता है कि Free Fire Ka First Video You Tube पर किसने अपलोड किया था? बहुत सारे बड़े बड़े यूट्यूबर हो गए, बट जिसने Free Fire Ka First Video YouTube पर अपलोड किया, क्या उसका नाम आप जानते हो? Free Fire लॉन्च हुआ 2017 में, बट Free Fire Ka First Video You Tube पे किसने अपलोड किया था ये आप शायद नहीं जानते होंगे। तो कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। और आप सबको पता है कि मैं कभी फैक्ट के ऊपर वीडियो नहीं बनाता और मेरा फैक्ट का फर्स्ट टाइम वीडियो मैं डाल रहा हूँ यूट्यूब पे। अगर मुझसे कुछ मिस्टेक हो जाती है तो एक्सट्रीमली सॉरी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूँ भाई, 400 सब्सक्राइब के बहुत ज़्यादा नज़दीक है। तो अभी तक जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अपने चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो बिना किसी देरी के फैक्ट के तरफ बढ़ते हैं। तो अपना फैक्ट नंबर वन, तो क्या आप जानते हैं कि इंडियन Free Fire कम्युनिटी में सबसे ज़्यादा वन टाइम टॉपअप किसने किया है? तो आपके दिमाग में अभी चल रहा है लोकेश गेमर, बट मैं आपको बता दूं कि ये पूरी तरह से गलत है, क्योंकि लोकेश गेमर ने अभी तक ten lakh six thousand top up किया है, मतलब one million six thousand top up Lokesh gamer ने अभी तक वन टाइम किया है। तो आप बोलोगे तो ये दूसरा बंदा कौन है जिसने लोकेश गेमर से भी ज़्यादा डायमंड टॉपअप किया है वन टाइम? तो मैं आपको बता दूं जिसने लोकेश गेमर का रिकॉर्ड ब्रेक किया है। तो चलो जान लेते हैं कि भाई ये बंदा है कौन। तो ये बंदा है वी आर गेमर करके, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो उसके चैनल का फोटो, एक स्क्रीनशॉट, जिसने लोकेश गेमर का रिकॉर्ड ब्रेक किया है। एंड उसी के साथ मैं आपको बता भी दूं कि इस बंदे ने वन टाइम वन मिलियन से भी ज़्यादा टॉपअप किया है। तो इस बंदे ने गाइस वन मिलियन सिक्स थाउजेंड का रिकॉर्ड लोकेश गेमर का तोड़ दिया है। एंड स्क्रीन पर आप देख ही रहे होंगे, ये स्क्रीनशॉट कोई एडिटिंग नहीं है, ये स्क्रीनशॉट बिल्कुल रियल है। तो चलो मैं आपको प्रूफ के साथ ही दिखा दिखा देता हूँ कि बंदे ने रियल में वन टाइम वन मिलियन से भी ज़्यादा टॉपअप किया है। तो इस क्लिप को ज़रा ध्यान से देखिएगा।
लोकेश भाई का रिकॉर्ड तो one two three boom guys हो चुका है अपना one million six thousand and nine hundred seventy six diamond. Guys record हम तोड़ चुके हैं, टूट चुका है अपना लोकेश भाई का रिकॉर्ड। हमने कर लिया one million diamond sixty thousand and nine hundred seventy six, दस लाख छह हजार नौ सौ छिहत्तर डायमंड।
कैसा हरा है?
गाइस दस लाख।
तो आपने प्रूफ देख ही लिया है कि वी आर गेमर ने लोकेश गेमर का रिकॉर्ड ब्रेक किया। और हाँ, इतना आसान भी नहीं होता कि किसी का रिकॉर्ड ब्रेक करना, और इतना आसान भी नहीं होता कि लोकेश गेमर का रिकॉर्ड ब्रेक करना। तो इस भाई बंदे ने वी आर गेमर करके इस बंदे ने लोकेश गेमर का रिकॉर्ड ब्रेक किया है। एंड इतना आसान भी नहीं होता कि one million diamond top up one time करना। तो ये फैक्ट अमेजिंग है। और आपको ये फैक्ट कैसा लगा, आपको ये फैक्ट पता था या नहीं पता था, ये कमेंट में ज़रूर बताना। तो fact number two, fact number two है इमोट से रिलेटेड।
जो Free Fire में। आप जो स्क्रीन पर इमोट देख रहे हो, ये इमोट एलाइट पास में आया है, ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। बट अगर मैं आपको बोलूँगा कि इस इमोट में कुछ फैक्ट है तो आप बिलीव नहीं करेंगे। तो मैं आपको बता दूँ कि इस कि अगर ये इमोट मेल कैरेक्टर से शो किया जाए तो उसके जो अंगूठे के नीचे जो उंगली है वो एक ही बाहर निकलती है, और अगर सेम वही इमोट हम फीमेल कैरेक्टर से शो करते हैं तो फीमेल कैरेक्टर की जो अंगूठा है उसके नीचे से दो उंगली बाहर आती है। तो है ना अमेजिंग फैक्ट। अगर आपको यहाँ पे समझ में नहीं आ रहा तो आप Free Fire में जाके इमोट शो करके देख सकते हो इसमें क्या डिफरेंस है। तो ये फैक्ट है अमेजिंग। आपको ये फैक्ट पता था या नहीं पता था कमेंट में ज़रूर बताना। तो फैक्ट नंबर थ्री, ये भी एक इमोट से रिलेटेड है। आप जो इमोट स्क्रीन पर देख रहे हो ये इमोट क्लैप वाला इमोट है। शायद आप हर बार लॉबी में दिखाते होंगे या नहीं भी दिखाते होंगे। तो आप बोलेंगे इसमें फैक्ट कैसा, तो चलो मैं आपको बता दूं कि इस इमोट में फैक्ट है। तो ये फैक्ट कैसे, अगर मैं इमोट हम मेल कैरेक्टर से शो करते हैं तो मेल कैरेक्टर फोर टाइम ताली बजाता है, और अगर वही सेम इमोट हम फीमेल कैरेक्टर से लेके शो करते हैं तो इमोट आप देख सकते हो कि सिक्स टाइम ताली बजाता है। जी हाँ, आप फिर से देख सकते हो कि अगर मेल कैरेक्टर से ये शो किया जाए तो ये करता है फोर टाइम ताली बजाता है, ठीक है। अगर वही इमोट फीमेल कैरेक्टर से शो करने जाए तो सिक्स टाइम ताली बजाता है। तो है ना अमेजिंग फैक्ट। आपको ये फैक्ट कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। अगर आपको यहाँ पे अच्छे से समझ में नहीं आया तो आप Free Fire में जाके भी देख सकते हो। तो चलिए फैक्ट नंबर फोर। तो फैक्ट नंबर फोर, आज के इस वीडियो की टॉप फैक्ट कि Free Fire Ka First Video You Tube Pe किसने अपलोड किया था, शायद आपको पता भी होगा और नहीं भी। तो चलो यही इस वीडियो में हम जान लेते हैं। आप बहुत एक्साइटेड भी होंगे ये जानने के लिए। तो मैं आपको बता दूं, Free Fire लॉन्च हुआ था 2017 में, बट अभी तक यूट्यूब पे बहुत सारे यूट्यूबर हो गए और आप कुछ यूट्यूबर्स को जानते भी होंगे जिन्होंने Free Fire के थ्रू इतना सारा पैसा कमाया और YouTuber Free Fire video live stream करके यूट्यूब पे अपलोड करके एफ एफ को प्रमोट करते हैं। बट मेन क्वेश्चन ये है कि जिसने Free Fire का फर्स्ट वीडियो यूट्यूब पे अपलोड किया था, क्या वो यूट्यूबर बड़ा है या छोटा है, उसका नाम क्या है, उसके चैनल का नाम क्या है। तो वो पर्सन इतना लकी होगा कि उसने Free Fire Ka First Video You Tube पे अपलोड किया है। तो उसका नाम है टैप गेम प्ले, और इस बंदे ने Free Fire Ka First Video You Tube पे अपलोड किया था। करीब करीब थर्टी मिनट का ये वीडियो था जिसने वो अपलोड किया था। आप स्क्रीन पर देख ही रहे हो कि ये थ्री इयर्स एगो है और ये कोई फेक वीडियो नहीं है। तो आपको ये फैक्ट कैसा लगा वीडियो में कमेंट में ज़रूर बताना, और इन फोर फैक्ट में से आपको सबसे ज़्यादा कौन सा फैक्ट अच्छा लगा वो भी कमेंट में ज़रूर बताना। और हाँ, हम इंस्टा पे भी एक्टिव रहते हैं तो इंस्टा पे भी फॉलो करना मत भूलना। तो अगर आपको ऐसे ही फैक्ट के ऊपर वीडियो चाहिए तो मुझे इंस्टा पे भी कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.